जम्मू में आतंकियों के हमले में घायल जवार नगर के दिनेश को सरकार ने बिसरा दिया पहले हैलट फिर लखनौ के के जीयमिय उस्पताल से बिना इलाज लोटा दिया गया घर के एक कोने में लेटे लाचार दिनेश ने बुद्वार को आरे नगर से सपाविधायक अमिताब बाचपई को मददगार के रुप में अपने सामने देखा तो आखे चलक पड़ी बोला कोई तो हमदर्दाया सपाविधायक ने उसे 20,000 की आर्थिक मदद दी इससे खुश दिनेश ने बताया कि आतंके उन्हें उसके पेर में गोली मारी थी हमले में उसकी आख भी जखमी हुई थी जब मुमें ऑपरेशन करके उसकी पेर की गोली निकालने के बाद घर बेज़ दिया गया या हैलेट गया तो लखनव रेफर कर दिया गया वहां भी कोई इलाज नहीं हुआ उसके पास इतना पैसा नहीं है कि दिल्ली के अस्पताल में इलाज करा सके सपाविदायक ने बताया कि दिनेश के ऐसे हाला से जूजने की जानकारी मिलते ही आज यहां कर उसे 20,000 की चेक दी यह पार्टी के ओर सी नहीं बलकि अपने वेतन वाले खाते से दी है दिनेश को दिल्ली के एमस अस्पताल में इलाज कराने के लिए कहा है जरुष पढ़ने पर उसकी और मदद की जाएगा आप कहा दिनेशा नहीं है मैं भी यह सिसा मौँ 6,35 का जवान नगर का निवासी हूँ अभी उस जर्मू में घटना उल्टी आतंकी हमला हुआ उसमें आपके सवाथ जी मैं भी था क्या घटना उल्टी कुछ जानगा नहीं है घटना से यह कि मैं बाबा के दर्सन करके कट्रा के लिए वापश जा रहा था सियासी जगे पर ही एक जगा पड़ती है आतंकीों ने अचानक से हमला बोल दिया था उसमें उन्होंने काफी फाइरिंग करी गोली हो ली तो हम लोग नीचे बैड़ गए थे उसमें ड्राइबर को गोली लगी तो बस हमारी खाई में पलड़ गई दो बार में उसमें काफी ज़्यादा चोटे आए गावी मिरता से गाया लोग आए थे तो जब हलका फुलका उड़ने की कोसिस कर रहे थे तो लोग 15-20 मिनट तक नीचे उतर के गोली बारूत कर रहे थे और उसनोंने मेरे टांग पर दो गोली मार दी थी और मेरी टांग तूड़ गए थी मैं जगमी आलत में पढ़ा था और मेरे सबसे यादा सिर में चोट आई है मेरे आँखों का परदा फट गया है मुझे एक आँख से कुछ दिखाई नहीं दे रहा है जम्मो के हॉस्पिटल में मैं एडिमिट था उन्होंने मुझे को साथ दिन एडिमिट किया था नवे दसमें दिन छोड़ दिया है बोला कि बाकी का इलाज आके से कराईए और मेरी आँख में बहुत तकलीब और दिक्का था मैं देख नहीं पा रहा हूँ और मुझको वहाँ से जम्मो से कानपूर वेद दिया गया हैलेट से थोड़े बहुत इलाज हुआ उन्होंने वहाँ से लखनाव रिफेर कर दिया था लखनाव में बोला कि क्या ना मैं उनके आँखों का परदा फट गया है उनकी 15-20 दिन दवा चलेगी और दवा खिलाई उसके बाद ही कुछ कर पाएंगा उन्होंने हमको वहाँ पे एड़िविन नहीं लिया मैंने ही अपने ही पैसे से अंबुलेंस करके घर पे आया हूँ मेरे पास पैसे ऐसे थे हैं नहीं कुछ भी मैं खाने पीने के लिए मोताज पढ़ा हूँ मैं सरकार से यही चाहता हूँ कि यहां की गौर्णमेंट से कि मेरा अच्छे से अच्छा और बढ़ियां से बढ़ियां किसी बड़े डॉक्टर को दिखा करा करके हमको ठेक कर दें और मेरे घर में कोई करने खाने वाला नहीं है मेरे पास पासा काउड़ी नहीं है मेरे घर में रासन पानी नहीं है मुझको सरकार से यही बिंती है कि मेरा पूरा खर्च दे करके मेरा अच्छे से पूरा इलाज करा दे मैं जैसा था वैसा ठीक करते मुझको बड़े से बड़े डॉक्टर से दिखा कि मेरी आख से दिखाई नहीं दे रहा है, मैं सरकार से हाथ जोड़कर यही भी इंती चाहिता हूं। बड़े रहा है, मैं सरकार दोरा नहीं हो पारी तो इसे में हम समाजवादी जो पार्टी के हमारे काकरता साथी हैं, उन्होंने ख़बर करी एक ऐसी परशानी है, तो हम लोग आज मौके पर आएं, हम लोग देखा है, कि इस पकार चाहिता की घटना में घायल की कोई मदद सरक सरकार दोरा नहीं हो पारी, वो सरकार यो दस साल से है, वो ना आतंग वा तो काबू कर पाई, और ना आतंग की घटना में घायलों के मदद कर पार रही, ना हम अपने कानपूर से लेके लखनव तक इलाज को ऐसी बेवस्ता विक्सित कर पार रहे हैं, जिसमें ऐसे पीडि बार उस पैसे से दिल्ली जा सके, और दिल्ली जाके एम्स के डॉक्टरों को दिखा करके अपना आगे एक इलाज सुशित कर सके, और ये भरोसा भी दिलाया है, इस समाजवादी पार्टी दुर्ट तकली पे उनके साथ खड़ी है, आगे भी इलाज में जो मदद की वो मदद हम लोग करने का हर समब प्रियास करेंगे, आज किस मौके पे लेकिन हम ली जानना चाहते हैं, कहां है उत्तर पजैस के स्वास्त मंतरी, जिनका दूसरे दलों के निताओं को सामिल करने पर तो जो रहता है, लेकिन कानपूर और मेटलर लखनौ के जैसे मेटलर क पॉलेज नहीं कर पा रहे हैं, इसका संग्यालने स्वास्त मंतरी है.